Hello all, welcome back to our channel Commerce Concept Building Hub. कैसे आप सब? आई होप आप सब एकदम अच्छे होंगे, एकदम बढ़िया होंगे, आप सबकी पढ़ाई भी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। तो जैसे कि कल को संडे था, कल आप सब जानते हैं संडे को हमारी क्लासेस ऑफ रहती हैं, लेकिन सैटरडे को एक्चुअली मैंने क्लास ली थी, लेकिन जब मैंने क्लास कंप्लीट कर ली मुझे नहीं पता था कि जो कैमरा है वो बिल्कुल ही नीचे चला गया था, तो रिकॉर्डिंग ठीक से हो नहीं पाई थी। फिर मैंने दोबारा से कोशिश की, लेकिन क्लास मैं कर नहीं पाई क्योंकि जो कैमरा का जो होल्डर होता है ट्राईपॉड में वो ख़राब हो चुका था। तो कल को ये ठीक करवाया मैंने, आई होप अभी ये ठीक रहे, कुछ भी इसमें गड़बड़ ना हो। तो आज मंडे है, तो आज हम अपनी क्लास स्टार्ट कर रहे हैं। तो फ्राइडे को आपको, आप सबको ध्यान होगा कि मैंने आपको agent, types of agent middleman का लास्ट टाइप करवाया था और क्लास उस टॉपिक को वाइंड अप कर दिया था, क्योंकि हमारे सारे एजेंट के, Agent Middlemen के टाइप्स कवर हो चुके हैं, ठीक है। <clears throat> तो जैसे कि आप सब जानते हैं, पहली वाली क्लासेस में जब मैंने आपको ये वाला टॉपिक स्टार्ट करवाया था टाइप्स ऑफ मिडलमैन, तो उसमें मैंने आपको दो बेसिकली दो टाइप्स होते हैं जो कि होते हैं, एक Agent Middlemen, एक Merchant Middlemen, ठीक है। Agent Middlemen क्या होता है, Merchant Middlemen क्या होता है, वो मैंने आपको पहली वाली क्लासेस में समझा रखा है, ठीक है। इनका मीनिंग समझाने के बाद मैंने आपका एक टॉपिक स्टार्ट करवाया था टाइप्स ऑफ Agent Middlemen, ठीक है, जिसके टाइप्स फ्राइडे को कंप्लीट हो चुके थे। आज मैं, अब, अ, अ, मैंने कहा था आपसे फ्राइडे को कि अब मैं आपको Merchant Middlemen के टाइप्स करवाऊंगी, लेकिन बुक में उससे पहले एक टॉपिक दे रखा है, पहले मैं वो टॉपिक आपको करवाऊंगी, फिर उसको, उसके बाद कल से हम पढ़ेंगे डिफ-, अ, वो क्या टाइप्स ऑफ Merchant Middlemen, ठीक है, जिसमें बेसिकली होलसेलर और रिटेलर्स आते हैं, ठीक है। तो मैंने इसलिए आपको बता दिया क्योंकि फिर बच्चे कंफ्यूज होंगे अगर कोई नए बच्चे मेरी क्लासेस देख रहे हैं कि मैंने पहले क्या पढ़ाया था, मानो क्या चल रहा है, ठीक है। तो आज मैं आपको पढ़ाऊंगी difference between Agent Middleman and Merchant Middleman, ठीक है। बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, आपको पता ही है Agent Middlemen क्या होता है, Merchant Middlemen क्या होता है। तो यहाँ पे हम फटाफट से लिख देते हैं Agent Middlemen, ठीक है, और यहाँ पे लिख देते हैं Merchant Middleman, Merchant Middleman। यही मैंने क्लास आपके सैटरडे को ली थी, लेकिन पूरी पंद्रह मिनट की क्लास बनी थी, लेकिन जब बाद में मुझे पता चला कि ये तो कैमरा ही नीचे हो गया है, सारी क्लास मेरी ख़राब हो चुकी है, फिर मैंने फिर दोबारा से कोशिश की थी, लेकिन वो क्लास नहीं ले पाई मैं। आई होप आपको क्लियरली दिख रहा हूँ। <clears throat> तो देखिए पहला डिफरेंस है, आपको पता है, मैं एक और बार आपको बता देती हूँ शॉर्ट में इनका मीनिंग। जितने भी Agent Middlemen होते हैं, कॉमन, अ, जो मीनिंग, जो बेसिक कंसेप्ट है, अ, Agent Middlemen का, Merchant Middlemen का, वो मैं आपको एक, अ, शॉर्ट में बता रही हूँ।
जितने भी Agent Middlemen होते हैं कभी भी वो मैन्युफैक्चरर से गुड्स परचेज नहीं करते हैं, ठीक है। कभी कभार ये होता है कि मैन्युफैक्चरर बोलते हैं कि तुम अभी गुड्स रख लो और मेरे बिहाफ पे आगे तुम कस्टमर को सेल कर देना, ठीक है। लेकिन हमने टाइप्स ऑफ Agent Middlemen में कुछ केसेस ऐसे पढ़े हैं कि जिसमें मैन्युफैक्चरर खुद बोलता है Agent Middlemen को कि तुम मुझसे गुड्स खरीद लो और आगे जाके बेच देना। ये, ये बहुत ही कम होता है, ये एक्सेप्शनल केस है, ठीक है। लेकिन जो Agent Middlemen का पूरा एक बेसिक मीनिंग है वो यही है कि कभी भी जो Agent Middlemen होते हैं कभी भी वो परचेस नहीं करते हैं, ठीक है। और इसका उल्टा होता है Merchant Middleman. Merchant Middleman के दो टाइप्स होते हैं, होलसेलर, रिटेलर्स। तो जितने भी Merchant Middlemen होते हैं हमेशा वो मैन्युफैक्चरर से गुड्स पहले परचेस करेंगे फिर उनको आगे सेल करेंगे, ठीक है। तो पहला डिफरेंस का बेसिस है आपका अपॉइंटमेंट। यहाँ पे मैं बेसिस वाला नहीं लिख रही हूँ, सिर्फ आपको सिंपली समझाऊँगी। पहला डिफरेंस है आपका अपॉइंटमेंट। जो Merchant Middlemen होते हैं, ध्यान से सुनिएगा, they are not appointed by other persons. कहने का मतलब ये है कि जो Merchant Middlemen होते हैं इनको कोई और जने, मतलब कोई और लोग अपॉइंट नहीं करते, खुद मैन्युफैक्चरर ही करता है, ठीक है ना, मैन्युफैक्चरर। तो बस मैं स-, बहुत शॉर्ट शॉर्ट लिख रही हूँ, आ, मैं जो बोल रही हूँ आप वो लिख सकते हैं वीडियो को पॉज करके। तो इनको कभी भी अदर पर्सन अपॉइंट नहीं करते हैं, इनको मैन्युफैक्चरर अपॉइंट करते हैं। लेकिन इसका उल्टा यहाँ पे होता है, ध्यान से सुनिए, Agent Middlemen are appointed by other persons. इसको और लोग भी अपॉइंट कर सकते हैं, ऐसा कुछ, अ, वो नहीं है कि कोई और जना यहाँ पे इसको अपॉइंट नहीं कर सकता, नहीं कर सकते हैं। सेकंड, अ, डिफरेंस है टाइटल ऑन द गुड्स। अभी मैंने आपको बताया है, देखो टाइटल या ऑनरशिप या पोजेशन सब चीजें एक होती हैं। मैं मैन्युफैक्चरर हूँ, आप हो Middleman, Agent Middlemen हैं आप, ठीक है। तो जब तक देखो गुड्स अ-, अभी मेरे पास है तो मे-, जो गुड्स की जो ऑनरशिप है, जो टाइटल है, जो पोजेशन है वो मेरे पास है, ठीक है। अगर आप मुझसे खरीदते नहीं हो, मतलब आप Agent Middlemen हो तो आप मुझसे कभी भी गुड्स नहीं खरीदते हो, ठीक है। अगर आप गुड खरीदते, मतलब अगर आप Merchant Middlemen होते और गुड्स खरीदते मुझसे, तो अब आ-, जब आप गुड्स खरीद लेते हो तो उसकी ऑनरशिप, अ, उसका पोजेशन, उसका टाइटल आपके पास चला जाता है, ठीक है ना। क्या कहने का मतलब ये होता है जब भी कोई गुड परचेज करता है तो वो उस गुड का मालिक बन जाता है। लेकिन Agent Middlemen में ऐसा होता ही नहीं, क्योंकि यहाँ पे जो Agent Middlemen होते हैं कभी वो गुड्स को परचेज नहीं करते हैं, तो जिस वजह से टाइटल हो, पोजेशन हो, ऑनरशिप हो, वो कभी भी Agent Middlemen के पास नहीं जाती। ध्यान से सुनिएगा।
The merchant middleman have have their title on the goods. Merchant middleman के पास तो टाइटल होता है गुड्स का, क्योंकि वो परचेज करते हैं, टाइटल ऑन गुड्स, ठीक है, लेकिन इनके पास नहीं होता। क्यों नहीं होता वो मैंने अब, अभी आपको बताया, they have no title, ठीक है ना, चाहे आप टाइटल बोल लो, पोजेशन बोल लो, ऑनरशिप बोल लो। डिफरेंस इन फंक्शन, पहले हम पढ़ेंगे Merchant Middlemen का। <clears throat> They execute mainly the sales and purchase function. देखो यहाँ पे जो Merchant Middlemen जो फंक्शन परफॉर्म करता है, जो एक्टिविटीज करता है, वो बेसिकली परचेज एंड सेल की होती है, परचेज प्लस सेल। मैन्युफैक्चर से वो परचेज करता है और आगे कस्टमर को वो सेल कर देता है, ठीक है। लेकिन Agent Middlemen में कभी कभार दो तीन केस ऐसे आते हैं कि वो उसको परचेज करना पड़ता है और आगे सेल करना पड़ता है, ठीक है। लेकिन जब मैं, मैं ये Agent Middleman को बोलती हूँ कि तुम मेरे गुड्स को सेल करो, मेरी मदद करो, तो वो सेल करता है, लेकिन परचेस वो बहुत कम करता है, वो सेलिंग में मदद करता है। लेकिन सेलिंग के अलावा भी बहुत सारे तरह के ये फंक्शंस करता है। मैंने आपको बताए थे टाइप्स ऑफ एजेंट, मतलब, अ, टाइप्स ऑफ Agent Middlemen के बहुत सारे टाइप्स बताए, जिसमें ब्रोकरेज आया था, बहुत सारे टाइप्स थे, तो आपको सारे टाइप्स के नाम लिख देने हैं, ठीक है ना। मीन्स आपको यहाँ पे क्या करना है, फंक्शंस में आपको ये लिखना है Agent Middleman perform functions of clearly, uh, clearing agent, resident agent, auctioneers, purchasing agent, sole selling agent. जितने भी टाइप्स हैं आपको सारे टाइप्स इसके फंक्शंस में लिख देने हैं, लेकिन ये वाली लाइन आपको जरूर लिखनी है, Agent Middleman perform the functions of किस किस के, उनके नाम लिख देने हैं, ठीक है। फिर होता है आपका पोजेशन ऑफ गुड, वही चीज आएगी, इसके पास नहीं होता पोजेशन लेकिन इसके पास होता है। सपोर्टर, फिफ्थ है आपका सपोर्टर। अब मर्चेंट, अ, सपोर्टर का मतलब ये होता है कि, अ, Merchant Middlemen को कौन सपोर्ट करता है और Agent Middlemen को कौन सपोर्ट करता है। Merchant Middlemen का पढ़ते हैं। Merchant middleman utilize the services rendered by Agent Middleman. कहने का मतलब ये है, ये वो सर्विसेज यूज करते हैं जो कि Agent Middlemen इनको देता है। यहाँ पे मैंने ए एम लिख दिया, ए एम कोई स्टैंडर्ड शॉर्ट फॉर्म नहीं है। और यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जो Agent Middlemen होता है वो सर्विसेज वो यूज करता है जो कि Merchant Middlemen प्रोवाइड करता है, ठीक है। मतलब ये इसकी हेल्प करता है, ये इसकी हेल्प करता है, बहुत सिंपल सी बात है। एम एम बी मैंने ऐसे ही लिख दिया है, कोई स्टैंडर्ड शॉर्ट फॉर्म नहीं है।
ठीक है। <clears throat> फिर होता है ज़्यादा कैपिटल की किसको ज़रूरत है। देखिए आपको पता है जो भी Merchant Middlemen होते हैं, होलसेलर रिटेलर, तो देखो उनको कैपिटल की ज़रूरत है, उ-, उनको फाइनेंस की ज़रूरत है, उनको पैसे की ज़रूरत है, क्योंकि अगर मैं होलसेलर या रिटेलर हूँ तो अगर मैं मैन्युफैक्चर से गुड्स परचेस करूँगी तो मुझे परचेस करने के लिए भी तो पैसा चाहिएगा, ठीक है। और अगर मैं होलसेलर हूँ तो मुझे तो बहुत ज़्यादा पैसा चाहिएगा, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में गुड्स लाती हूँ और मुझे कोई एक वेयर हाउस चाहिए या कोई दुकान चाहिए जिसमें मैं वो गुड्स को स्टोर करूँ, ठीक है। तो दो चीज़ों में तो पैसा लगना ही लगना है। फिर अगर आप अगर रिटेलर हो, रिटेलर्स जो होते हैं उनका तो और ज़्यादा खर्चा होता है। वो चलो, अ, ज़्यादा स्टॉक में सामान नहीं लाते, लेकिन आपने देखे होंगे जि-, जितने भी रिटेलिंग शॉप्स होते हैं काफ़ी अच्छी होते हैं, काफ़ी मेंटेनेंस होती हैं, क्योंकि वहाँ पे ही कस्टमर जाता है परचेस करने के लिए, तो बहुत सारी चीज़ों का खर्चा होता है। वो रिटेलर को परचेस करते हुए भी खर्चा आएगा जब वो प्रोडक्ट को लेके आएगा, दूसरा जब वो दुकान खरीदेगा, या मतलब बहुत सारे एडवर्टाइजिंग में बहुत सारे खर्चे होते हैं। तो यहाँ पे कैपिटल ज़्यादा यूज़ होती है, मतलब कैपिटल मतलब ज़्यादा अमाउंट यहाँ पे लगता है, लेकिन यहाँ पे कैपिटल ना के ही बराबर है, यहाँ पे कोई कैपिटल की जरूरत है ही नहीं आपको। देखिए हाँ, they need no separate, uh, capital, मतलब यहाँ पे उसको खुद से पैसा लगाने की कोई जरूरत नहीं है। जब कि, क्यों नहीं जरूरत है, क्योंकि वो परचेज नहीं कर रहा गुड्स को, जैसा मैन्युफैक्चरर बोलता है वो वैसा कर देता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे अगर कोई खर्चा भी होता है तो मैन्युफैक्चरर और ये मिलके कर लेते हैं, वैसे यहाँ पे कुछ ज़्यादा खर्चा नहीं होता है, मतलब इसका Agent Middlemen का खुद का सेपरेटली कोई खर्चा नहीं होता है। अब आता है रेमुनरेशन। दे, देखो अब इसकी कमाई कहाँ से होती है, अब इसकी कमाई कहाँ से होती है, इसका हमें पता है। मैंने आपको एक चीज़ समझाई थी कि जब, अ, मतलब अगर आप मिडल मैन हो और अगर आप गुड्स मैन्युफैक्चर से परचेस करते हो तो अब बिजनेस में क्या होता है, सस्ते में लेके महंगे में बेचना, ठीक है। तो ये क्या करता है, सस्ते में मा-, मैन्युफैक्चर से लेता है और महंगे में कस्टमर को देता है। तो जिस वजह से जो उसकी यहाँ पे अर्निंग है वो तो प्रॉफिट में हो रही है, लेकिन ना तो ये खरीद रहा है, ठीक है, और अगर बेचना पड़ रहा है इसे तो वो उसी रेट पे बेच रहा है, खरीदता तो ये है नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे जो इसकी कमाई होती है वो होती है आपकी कमीशन के बेसिस पे। मैन्युफैक्चरर बोलता है तुम मुझे मेरी इतनी सेल्स करवा दो, मैं तुम्हें इतनी सेल्स पे इतना कमीशन तुम्हें दूंगा, ठीक है। तो ये वाली चीज़ होती है। रि-, अ, फिर आता है आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी। इसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी का मतलब है ये किस किस, अ, चीज़ों के लिए ये दोनों रिस्पॉन्सिबल होते हैं या नहीं, नहीं भी होते हैं, ठीक है। दे एग्जीक्यूट मतलब Merchant Middlemen Execute all functions at their own responsibility. जितने भी ये एक्टिविटीज या फंक्शंस परफॉर्म करते हैं ये खुद की जिम्मेदारी पे करते हैं, जबकि यहाँ पे ऐसा नहीं होता। जितने भी ये फंक्शंस या एक्टिविटीज परफॉर्म करते हैं उसकी जिम्मेदारी होती है ऑनर ऑफ द गुड्स के पास, मतलब जो मैन्युफैक्चरर या सेलर होगा उसकी जिम्मेदारी होगी अगर ये कुछ भी परफॉर्म कर रहा है। क्यों? क्योंकि देखो जो Agent Middlemen होता है वो सब कुछ मैन्युफैक्चरर सेलर के कहने पे करता है, ठीक है, तो इसका कुछ लेना देना नहीं होगा। अगर ये कुछ भी काम करता है सब रिस्पॉन्सिबल कौन होगा, सब कामों का, अ, रिस्पॉन्सिबल कौन होगा, मैन्युफैक्चरर या सेलर, ठीक है। लास्ट है आपका क्लोज टच विथ कंज्यूमर। देखिए मैनो ये जो Merchant Middlemen होते हैं इनका काफ़ी ज़्यादा क्लोज रिलेशन होता है कस्टमर के साथ, होलसेलर और रिटेलर्स, आप दोनों का नाम ही आ-, आपको पता होगा, और आपको ये भी पता होगा कि होलसेलर से भी ज़्यादा कस्टमर इंटरेक्ट होते हैं और, अ, रिटेलर से भी, ठीक है, और रेगुलर बेसिस पे होते हैं। लेकिन यहाँ पे होते हैं लेकिन कम होते हैं as compare to Merchant Middlemen के होते हैं। बुक में यहाँ पे लिख रखा है कि यहाँ पे कोई क्लो-, मतलब कोई कॉन्टैक्ट नहीं होता, नहीं होता है, हमने टाइप्स में पढ़ रखा है। Agent Middlemen भी कांटेक्ट में जाता है कस्टमर्स के, ठीक है। तो यहाँ पे क्लोज मतलब बहुत कम कांटेक्ट होता है, यहाँ पे ज़्यादा कांटेक्ट होता है। यहाँ पे Agent Middlemen कभी कभार कांटेक्ट करता है, लेकिन यहाँ पे वो हमेशा ही कांटेक्ट में रहते हैं, ठीक है। They establish a close contact with consumer, they have less close contact with the consumers, ठीक है। तो ये पूरा, अ, एक टेबल है डिफरेंस का between, uh, Agent Middlemen and middle, uh, Merchant Middlemen. I hope आपको ये वाला डिफरेंस समझ में आया हो। कल से मैं आपको पढ़ाऊंगी Merchant Middlemen के टाइप जो कि होते हैं होलसेलर, रिटेलर्स। होलसेलर्स के भी काफ़ी टाइप होते हैं और रिटेलर्स के भी, तो मैं आपको आराम से पढ़ाऊंगी, मुझे किसी बात की जल्दी नहीं है, ठीक है। तो ये थी आज की एक छोटी सी क्लास। I hope आपको आज क्लास पसंद आई हो। अगर कोई भी डाउट या कंफ्यूजन होता है तो आप आराम से कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो अब हम मिलेंगे कल की क्लास में, तब तक के लिए बाय।